नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आप सभी को जो कहानी सुनाने वाली हूँ उसका शीर्षक है जेबकतरा, जिसे लिखा है ज्ञान प्रकाश विवेक जी ने। ज्ञान प्रकाश विवेक जी हिंदी साहित्य का एक महत्वपूर्ण नाम है, जो मानवीय संवेदना को बेहद करीब से छूकर महसूस करवाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी जेबकतरा। बस से उतरकर जेब में हाथ डाला। मैं चौंक पड़ा। जेब कट चुकी थी। जेब में था भी क्या? कुल नौ रुपये और एक खत जो मैंने माँ को लिखा था कि मेरी नौकरी छूट गई है, अभी पैसे नहीं भेज पाऊँगा। तीन दिनों से वह पोस्ट कार्ड जेब में पड़ा था। पोस्ट करने को मन ही नहीं कर रहा था। नौ रुपये जा चुके थे। यूँ नौ रुपये कोई बड़ी रकम नहीं थी, लेकिन जिसकी नौकरी छूट चुकी हो उसके लिए नौ रुपये नौ सौ से कम नहीं होते। कुछ दिन गुजरे, माँ का खत मिला। पढ़ने से पूर्व मैं सहम गया। ज़रूर पैसे भेजने को लिखा होगा, लेकिन खत पढ़कर मैं हैरान रह गया। माँ ने लिखा था, बेटा तेरा भेजा पचास रुपए का मनी ऑर्डर मिल गया है। तू कितना अच्छा है रे, पैसे भेजने में कभी लापरवाही नहीं बरतता। मैं इसी उधेड़बुन में लग गया कि आखिर माँ को मनी ऑर्डर किसने भेजा होगा। कुछ दिन बाद एक और पत्र मिला। चंद लाइनें थी आड़ी तिरछी। बड़ी मुश्किल से खत पढ़ पाया। लिखा था, भाई नौ रुपये तुम्हारे और इकतालीस रुपये अपनी ओर से मिलाकर मैंने तुम्हारी माँ को मनी ऑर्डर भेज दिया है। फिक्र मत करना, माँ तो सबकी एक जैसी होती है, वह क्यों भूखी रहे। तुम्हारा जेबकतरा।
इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि बुरे कामों में लिप्त हर व्यक्ति बुरा नहीं होता। उनके अंदर भी मानवीय संवेदनाएं होती हैं जो समय पाकर प्रकट हो जाती हैं और वे भी दूसरों की सहायता करते हैं।